तो जब मैं प्रेडिक्टेड कट ऑफ के बारे में बात करूं तो एक्चुअली में यही हो जाता है कि प्रेडिक्टेड कट ऑफ जो है वो बच्चे इतना ताबड़तोड़ मचाते रहते हैं कि नहीं हमें कट ऑफ चाहिए, कट ऑफ चाहिए, कट ऑफ चाहिए, जानना जरूरी, जानना जरूरी, जानना। हालांकि मैंने एक पहले भी वीडियो बना रखा है और उसमें भी मैंने ये बोला था कि कट ऑफ बहुत इधर उधर वेरी नहीं करेगा और बहुत सारी चीजें नहीं जाएंगी। और लोगों ने अपना मत वैसे भी जो है जिन लोगों के पास दिव्य शक्ति थी बिना पेपर देखे कट ऑफ बताने की, उन्होंने अपना पेपर देख के बिना देखे कट ऑफ बता दिया। मतलब इस तरीके की दिव्य शक्ति तो वही है कि मैं किसी का जो है ज्योतिषी वाला काम भी ये नहीं कर पाएगा कि मैं हाथ भी नहीं देख रहा हूं, मैं बता दे रहा हूं कि तुम्हारी जिंदगी में क्या होगा। It is something that if this is a pro level of confidence and energy और पावर कुछ लोगों के पास होता है कि बिना पेपर देखे कट ऑफ बताते हैं, पता नहीं कैसे, और बच्चा उनको अरे यार सही कट ऑफ लगभग एक ही होने वाला है, ठीक है, कोई भी लग, ए, लगभग मैं बात कर रहा हूं अप्रोक्सीमेट लगभग हर साल का वही होता है, मैं दिखाऊंगा तो भी जो है मानोगे तो समझ में आ जाएगा। दूसरी चीज यह है कि आप लोग पूछते हैं इसलिए मुझे बताना पड़ जाता है, लेकिन फिर से मैं बोलूं आप लगभग मार्क्स वही होगा, बस इतना सा होता है, दो मार्क्स नीचे की तरफ आएगा, दो चार मार्क्स, या दो चार मार्क्स ऊपर की तरफ जाएगा, बस इतना सा केस है। इस बार का कंपैरेटिव एनालिसिस ये कहता है कि दो चार मार्क्स जो है वो नीचे की तरफ आएगा, ठीक है, नीचे की तरफ आएगा। नीचे की तरफ मतलब paper was little bit higher, मतलब नॉट वेरी मच हार्ड या टफ बोल सकते हैं, लेकिन हाँ लिटिल बिट हायर है, तो इसकी वजह से cut off little bit lower होगा। लिटिल बिट लोअर की मैं बात कर रहा हूं, ज्यादा तो नहीं जाएगा पिछली बार से, ये तय है, पिछली बार से कम ही जाने वाला है, ये जो है मैं बात। अब देखो यहाँ पे मैं आपको सिर्फ कॉम्पिटिटिव एनालिसिस शो कर रहा हूं उन सभी नॉन बायोलॉजिकल स्टूडेंट्स और नॉन बायोलॉजिकल जो है वो कह सकते हैं कि लोगों के लिए जो बिना देखे कट ऑफ बताते हैं। आप खुद कंपेयर करके देखो, ये 98.8 है 2021 की, ये है 2022 में 98.78, ये है 98.99 और यहाँ 99.21 है। अब इसी रेंज में ये लगभग 98.7 से 99.2 के बीच में कट ऑफ है, लगभग इसी रेंज में वेरी भी करेगा, 98.7 से 99.2, ये मैं पिछली बार भी बताया था, और इसी रेंज में वेरी करने वाला, ऐसा नहीं कि इससे बहुत बाहर जाएगा। द रेंज जो मैंने वहां पे शो किया था, the cut off percentile will be same, ठीक है, ये सेम होगा। ये अनरिजर्व के लिए है, ईडब्ल्यूएस के लिए भी लगभग वही रेंज है, लगभग देखो, बस 2023 दिसंबर का जो पेपर था इट वाज इजी, बच्चों को बहुत चिक्खम चिल्ली बचाए थे, लेकिन it was easy and that's why cut off जो है लिटिल बिट देखोगे तो प्रीवियस वाले से हायर था लिटिल बिट, तो ये जो है आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद जो है वही रेंज जो मैंने यहाँ पे शो किया है, यही रेंज जो है वो आप, ये आपके किसके लिए है, जेआरएफ के लिए है। और इसके बाद जो है एलएस की कैटेगरी की बात करोगे तो ये जो है कैटेगरी एलएस के लिए है, ठीक है।
अब कहानी यह है कि अब पेपर का जो पैटर्न है वो तो सेम था, लेकिन लेवल थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है तो कट ऑफ वेरी करेगा। लेकिन कैटेगरीज को तीन तरीके से डिवाइड की गई है इस बार। पहले जो है सिर्फ जेआरएफ और लेक्चररशिप वाली कहानी होती थी, लेकिन इस बार जो है जेआरएफ और लेक्चररशिप की कैटेगरी ना छोड़ के तीन कैटेगरीज में जो है वो कट ऑफ को मेंशन किया गया है। और कमाल की बात है कि कुछ लोग जो है वो जेआरएफ और जो है कह सकते हैं कि एलएस में इस बार भी कट ऑफ बता दिए, ठीक है। मैंने ये कॉम्पिटिटिवली आपको दिखाया है, लेकिन इस बार कैटेगरी तीन है और कट ऑफ भी उसी हिसाब से आएगा, ठीक है। तो यहां पे जब मैं मेंशन करूं तो there is a one category JRF PhD plus assistant professorship, और उसके बाद जो है कैटेगरी टू पीएचडी प्लस एलएस, जिसमें कि पीएचडी और लेक्चररशिप था, और category three only for PhD. If you know that there is a three category, और इस बार कट ऑफ थोड़ा सा अलग आने वाला है, और वो अलग कुछ इस तरीके से मैंने कैटेगरीज रखी है, और उसके साथ साथ ये जो इस तरीके की चीज है लमसम मैंने अमाउंट रखा है। अमाउंट जेआरएफ का अब भी वही है, ऐसा नहीं कि जेआरएफ में यहाँ पे जो मैंने अमाउंट रख दिया है ये अमाउंट जो है कुछ अलग हो जाएगा, द अमाउंट या the marks is exactly same, ठीक है। अब कई बच्चे कह रहे होंगे कि ये तो परसेंटाइल है, हमें तो परसेंटाइल अभी पता ही नहीं, परसेंटाइल तो रिजल्ट, रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद आएगा, so what will be the cut off in the marks, तो वो भी मैंने रखा हुआ है, ठीक है। ये तो इसलिए रखा हुआ है कि कल को आपके पास जब परसेंटाइल आएगा तो भी लमसम कंपेयर कर सकते हो, और ये है आपके लगभग लगभग मार्क्स के हिसाब से, ठीक है। इस बार जो कट ऑफ जाने वाला है वो 110 के आसपास जाएगा अनरिजर्व के लिए, जेआरएफ के लिए, ठीक है। तो ये आप एक बार चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आपको लेना हो तो, कि ये लगभग लगभग जो कट ऑफ का सिनेरियो है मार्क्स के बेसिस पे according to me predicted cut off, ठीक है। कुछ बच्चे इन्हें कहेंगे हाँ मैंने जो है कोई अंदर से टाई अप कर रखा है, आजकल तो वैसे भी बहुत सारे खुलासे होते रहते हैं, इसका टाई अप उसके साथ है, ठीक है। लेकिन ये जो है 110 के आसपास मैं मान के चल रहा हूं क्योंकि पेपर का जो लेवल था इसी के आसपास था, कट ऑफ जो है इसी में जाना चाहिए। और ये है यूआर अनरिजर्व्ड यानी जनरल कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस, ओबीएस, ओबीसी, ये ओबीएस लिख गया है, this should be OBC, other backward category, and उसके बाद जो है SC, ST, PWD. So this is something. और ये कैटेगरी वन के लिए, कैटेगरी टू के लिए और कैटेगरी थ्री के लिए। तो लमसम जो है ये कट ऑफ होना चाहिए जून 2024 के लिए, ना कि ओनली जेआरएफ और एलएस। बट ठीक है, आप जिस हिसाब से माइंड में रखना चाहे रख लीजिए, अब आपको आइडिया लग गया होगा। अब एनी चांस का जो है वो आप खुद कंपेयर करके देख लीजिएगा। कुछ बच्चे जो है अभी इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी एनी चांस लिख के बोलेंगे सर मेरा स्कोर इतना है, जो है एनी चांस का कटे वो बताओ, एनी चांस का बताओ, ठीक है। तो वो एनी चांस वाले कहानी जो है वो करते रहेंगे, ठीक है भाई। स्नैपशॉट अभी तक नहीं लिए, <laughs> अभी साइड हो जाओ। तो <clears throat> अब जैसे कोई अभी पूछ रहा है कि सर मेरे 104 बन रहे हैं, एलएस होने के चांसेस है। अब देखो मतलब यहाँ पे मैं लिखा हूं लेकिन स्टिल जो है वो मेरे से पूछेगा, मतलब मैं ऐसे बच्चों का क्या बोलूं फिर, आप कमाल के जो है वो इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटीज है, बट ठीक है, this is expected cut off. तो आपके माइंड में आइडिया लग गया होगा कि आप एग्जैक्टली जो है वो क्या देख रहे हैं, ठीक है।